બહુ સારું લાગ્યું તમે આવ્યા. ઘણી જગ્યાએ તમે Radio કર્યો છે, અમારે તો તમારી પાસેથી શીખવાનું હોય. Well, I switch over to Hindi, કારણ કે हमारे सुनने वाले यहाँ पर बहुत सारे गुजराती तो हैं लेकिन हिंदी ज़्यादा हैं। आप कैसे हैं और आपके बारे में कुछ हमारे सुनने वालों को बताएं कि आप कहाँ Radio करते रहे हैं और कितने साल करते रहे हैं।
नमस्कार। ये Radio के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से मैं आप सभी से बात कर रहा हूँ। इससे पहले यहाँ के वैशाली जी और उनके पूरे परिवार का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि मुझे आप लोगों के साथ बात करने का मौका दिया। जैसे कि आपने पूछा कि आप Radio करते रहे, जी हाँ, मैं 1988 से लेकर Radio करता रहा हूँ और पिछले साल ही एक वय मर्यादा की सीमा के रूप में सेवानिवृत्त हुआ हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि मेरे ब्लड से Radio तो गया ही नहीं है।
जाएगा ही नहीं, म्यूज़िक तो नहीं जाएगा।
<laughs> और मैं एक्चुअली देखे तो मैंने 1983 से Radio का काम शुरू कर दिया था, लेकिन मैं पहले हंगामी तौर पे जाता था।
हाँ,
बाद में मैं यूपीएससी से 88 में प्रोग्राम एग्जीक्यूटिव के रूप में Radio से जुड़ा और भिन्न भिन्न शहरों में मैंने काम किया, जैसे कि राजकोट में, कच्छ में, भुज और बड़ौदा में काम किया और रिमोट एरिया जो डांग है, आहवा में Radio स्टेशन है, वहाँ पर भी काम किया।
वेरी गुड। हम्म हम्म
तो अलग-अलग लोगों के साथ काम करके उन प्रदेश की जो विभिन्नताएं हैं, उनकी जो रिचनेस है, वो पेश करते रहे और मुझे भी इन लोगों ने बहुत इम्प्रूव किया है।
वो आप पेश करते रहे। वाह वाह, क्या बात है।
Radio उनसे बहुत सीखने को मिला है, क्योंकि जब हम फील्ड में जाते हैं ना, तभी हमें पता चलता है कि नहीं, हमारी संस्कृति क्या है, हमारा हमारी क्या धरोहर है और लोग कैसे कैसी, जैसे कच्छ में अगर आप जाएं तो देखें तो वो कैसी कैसी विटंबनाओं के साथ जजूमते हुए अपने जीवन को बड़ी शौक से और आराम से गुजार रहे हैं।
हाँ, आपने सीखा उनसे बहुत कुछ कि हम कुछ भी नहीं है। <laughs> क्या है एग्जैक्टली। जी जी जी, बिल्कुल, क्या बात है,
उनसे हमें एक खमीर मिलता है कि ये जीने का खमीर कहाँ पर है।
बिल्कुल।
ये जहाँ पानी नहीं है वहाँ भी जीने का जो उन लोगों में खमीर है और उनकी जो हॉस्पिटैलिटी है, आगता स्वागता करने का जो रिवाज है, रस्म है, वो सब देखने को मिला। और दूसरा मैं आपको बताऊं, जब मैं बड़ौदा था तब भारत सरकार ने हमें एक प्रोजेक्ट दिया था कि आप संस्कार गीत का ध्वनि मुद्रण करें और ऐसे इलाकों से करें जो एक बिल्कुल रिमोट है और जिसे हम ट्राइब्स कहते हैं, आदिवासी समुदाय कहते हैं, उन लोगों में आप जाइए।
ऐसी ओके। हम्म एरिया जो है, राइट, हम्म हम्म,
और जैसे हमारी परंपरा में हम देखें तो हमारे सोलह संस्कार है, जन्म से लेकर के मृत्यु तक।
क्या बात, हम्म,
जन्म से पहले भी जब महिला गर्भाधान करती है तब से पहला संस्कार होता है, वहाँ से लेकर के हमारी पूरी जीवन यात्रा में अलग अलग संस्कार मिलके सोलह संस्कार है।
करेक्ट, हम्म,
तो हमारा उद्देश्य ये था कि हर एक संस्कार के पीछे इनके गाने हैं, गीत है, जो उस समय लोग या उसकी महिलाएं हैं वो गान करती है।
अच्छा, हम्म, क्या, हम्म हम्म,
जैसे कि शादी है तो शादी में महिलाएं इकट्ठे होके गान करती है, इसमें मंगल की कामनाएं करती है, दूल्हे को बड़ा बड़ा मीन्स बताती है कि वो राम जैसा दूल्हा है, सीता जैसी दुल्हन है, इस प्रकार की दिव्य भावना है उनके मन में।
क्या बात, हम्म, क्या बात,
तो इस प्रकार के बहुत सारे संस्कार है। यज्ञोपवीत संस्कार है, मुंडन संस्कार है, नामकरण संस्कार है। और हमारे यहाँ तो मृत्यु के बाद भी संस्कार किया जाता है,
ट्रू ट्रू,
जी।
जिसको हम आ, अंतिम संस्कार बोलते हैं।
अंतिम संस्कार बोलते हैं।
करेक्ट,
तो उस टाइम भी कुछ वर्ग की महिलाएं हैं जी वो गाते हैं, वो बड़े विलंबित सुर में, जिसको हम गुजराती में मरशिया कहते हैं,
हम्म हम्म, ना उर्दू में भी मर्सिया कहते हैं जी,
तो उस प्रकार के ये सब सामग्री हमें इकट्ठी करनी थी, इसलिए हमें बहुत रिमोट एरिया में जाना पड़ा और उनके कोई जो प्रमुख आदमी है उनसे मिलो, क्योंकि ये लोग हैं ना, जब तक आप उनसे अपनापन नहीं दिखाएंगे तब तक वो अपना मुंह नहीं खोलेंगे।
तब तक वो खुलेंगे नहीं, करेक्ट, <laughs> दैट्स ट्रू,
तो पहले तो क्या हुआ कि उनसे घुल मिलना है, उनको ये लगना चाहिए कि हमारे ही लोग हैं।
हाँ हाँ हाँ,
ये उनको हम टी शर्ट पैंट पहन के जाते हैं तो उनको लगता है कि कोई एलियन आया है।
<laughs>
तो उससे उनको पहले बाहर निकालना, फिर उनसे संवाद करना, यानी दो तीन बार तो वहाँ जाके वापस ही आ जाते थे।
हाँ, राइट,
ध्वनि मुद्रण की तो कोई बात ही नहीं होती थी।
करेक्ट,
फिर धीरे धीरे करके हमने वैशाली जी बड़ौदा के मेरे कार्यकाल के दरमियान 200 से ज़्यादा ऐसे गीत हमने ढूंढे
हम्म।
वाह वाह,
वाह।
इन ट्राइब्स कम्युनिटी के।
क्या बात है,
और फिर हमने अपना थोड़ा मैथडोलॉजिकल अप्रोच भी अपना होना चाहिए ना, तो वो लगाया कि वो पहले जो गीत है वो उसी में लिपि करके लिखना,
हाँ हाँ हाँ।
हम्म हम्म,
फिर उसका गुजराती अनुवाद करना, क्योंकि ट्राइब की लैंग्वेज गुजराती नहीं है।
अच्छा, नहीं है, वो अलग है।
हम्म।
हम्म।
जो कुंकणा ट्राइब्स है उसकी कोंकणी कोंकणी लैंग्वेज है, इस तरह जो बिल्कुल गुजराती नहीं है,
क्या बात। हम्म हम्म।
हम्म।
तो उसको पहले बाद में गुजराती लिखना कि ये गीत क्या है, होली का है, शादी का है, कौन सा है, और एक फुट नोट भी देने का है कि ये इस अवसर पर गाया जाता है।
करेक्ट। करेक्ट।
राइट।
वो गुजराती के बाद उनका हिंदी करना, हिंदी के बाद उनका English करना, English के बाद उन्होंने जिस लय में गाया है उसका नोटेशन करना।
हम्म।
क्या बात है। हम्म।
वाह।
आप आप संगीत के बहुत आ, आ, माहिर है ऐसा मुझे पता चला। तो ये आ, आ, जो भी हमारी गायकी है उनका नोटेशंस तो होना बहुत ज़रूरी है।
पर वसंत भाई, आपने बड़ा डिफ़िकल्ट अचीवमेंट किया है और ये आप जो बता रहे हैं, ये सफ़र आपका कितना कठिन भी रहा होगा और आपने उसे एंजॉय किया है, ये भी पता लग रहा है।
जी।
और चीनी जी, सबसे बड़ी बात यह है कि अभी जब हम स्टूडियो में आए उससे पहले वसंत जी ने जो बताया कि किस तरह से उस ज़माने में रेडियो स्टेशन वर्क करता था, you know, अभी हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी है कि हमें बहुत सारी चीज़ें पता नहीं चलती, बट ये जो माइन्यूट लेवल पे जो काम होता था पिछले ज़माने में, पिछले सालों में, तो ये कैसे होता था वो जानना और वो समझना, that itself is a big thing, you know.
हाँ हाँ। right right. हाँ। Right. करेक्ट. राइट. Yes.
So I personally feel that हम बहुत ही फॉर्चुनेट है कि आज वसंत जी हमारे साथ हैं हमारे स्टूडियो में, जो कि All India Radio के राजकोट से है and thirty three years, more than thirty three years he has spent in radio industry.
Yes. I agree.
And उनका नॉलेज जान के मैं खुद बहुत ही ज़्यादा, मतलब I am so so amazed कि जिस तरह से उन्होंने ये अचीव किया है, it's it's such a big, it's a wonder, I am telling you.
क्या बात। And I, on your behalf and on behalf of Funasia Radio, मैं वसंत जी आपको निमंत्रण देता हूं कि अगर आप कल हैं तो हमें ज्वाइन कीजिए, चाहे वो एक घंटा हो, डेढ़ घंटा हो, दो घंटा हो, तीन घंटा मेरा शो है।
जी।
और ये मेरा अहोभाग्य होगा कि आप आएँ, आपके साथ बात होगी। पिछले दिनों इनके पिताश्री यहाँ पर थे, जो हमारे बड़े अच्छे दोस्त बन गए थे, क्योंकि उनकी भी फिल्मी गीतों की जानकारी अद्भुत है, अद्भुत है उनकी, और इसकी वजह से शांतु भाई की और हमारी बड़ी जमती थी।
जी जी।
तो आप भी कल अगर आ सकते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। और बहुत सारी बातें हमारे सुनने वाले, हमारे जो सुनने वाले हैं श्रोता, उन तक पहुंचेगी, वो बड़े खुश होंगे। तो आप अगर आ सकते हैं तो कल ज़रूर आइए।
आपके निमंत्रण के लिए मैं बहुत आभारी हूँ। और वैशाली जी ने जो मेरी तारीफ़ में कुछ कहा, ये आपकी नम्रता है वैशाली जी।
नहीं, ये दिल से है Vasant ji. And I personally feel that talent is something which comes from within.
Yes.
ये टैलेंट एक ऐसी चीज़ है कि गॉड गिफ्ट होती है।
जी।
और मैं खुद क्लासिकल भरतनाट्यम डांसर हूँ, तो मुझे पता है कि टैलेंट क्या चीज़ होती है।
यस,
मैंने खुद ने सात आठ साल नौ साल मैंने डांस में किए हैं, तो मुझे पता है।
जी।
मेरे फादर खुद एक टैलेंटेड आदमी है। तो मैं ये मानती हूँ कि टैलेंट को अप्रिशिएट करना बहुत इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि इसको सालों का सालों एक ही तरह से करना और उसमें फिर चीज़ें वैसे लाना कि जो आपको एवरी डे ग्रो करे, you know, और आपको खुद को कहाँ से कहाँ ले जाए, वो बहुत बड़ी बात होती है। उसके लिए बहुत ब्लड डालना पड़ता है, blood sweat, you know, you do so much
हम्म।
और ये निपुणता इतनी आसानी से तो नहीं आती है ना।
to to हाँ, हमारे चीनी जी आज यहाँ पे है और उनके साथ आपका शो हुआ, मतलब it's just phenomenal.
ये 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 मेरा गुड लक है।
Thank you so much. <laughs>
ऐसा है सर कि मुझे पहले से ही न spoken word में बहुत रुचि रही है।
क्या बात है।
भाषा, लिखित भाषा अलग है और उच्चरित भाषा भी अलग है।
जी जी,
बिल्कुल।
भाषा का उच्चार सही होना, सही मायने में होना और
जी। जी।
सही बात है,
और किस वर्ड पे स्ट्रेस देना है, किस वर्ड पे नहीं देना है, इसकी समझ होना।
सही बात,
क्या बात है।
तो वो मेरा वो फील्ड है ना पहले से ही बहुत इंटरेस्टिंग रहा।
राइट।
और अ, मुझे खुशी है कि मेरी कैरियर में मैंने तकरीबन 500 से ज़्यादा एंकर पर्सन्स को ट्रेन किया है
सही बात।
क्या बात।
कि how to speak. और आप आप दो लाइन, आपको ऑफ कोर्स आप लाइव जाने से पहले आपकी स्क्रिप्ट बना लीजिए, पर बाद में उनकी तरफ देखिए मत।
हाँ। राइट राइट।
हम्म।
आपके मन में होना चाहिए कि मुझे क्या बोलना है, वो आपके सामने होना बराबर है, पर लेकिन लिखित का प्रेजेंटेशन से बहुत इम्पोर्टेंट है।
क्या बोलना क्या बात है। सही है।
वो वो बोलते हैं ना कि जो दिल से निकलता है, जो भी आप बोलते हो,
हाँ, यस,
हाँ।
जो दिल से निकलता है और जो लिखा हुआ निकलता है, उसका डिफरेंस जो सुनने वाला होता है वो बंदा पहचान लेता है। तो मैं भी ये मानती हूँ कि जो भी बोलो दिल से बोलो, जो भी बोलो सही बोलो,
बिल्कुल।
सही बोल।
क्योंकि बोलने पर ही दुनिया कायम है।
बिल्कुल।
जो आप बोलते हो वही आप पाते हो। वर्ड्स पे दुनिया कायम है और कुछ नहीं है, वर्ड्स एंड एक्शंस।
और और वैशाली जी ऐसा है कि हर एक जो शब्द है उनका एक माधुर्य है, मेलोडी जिसे हम कहते हैं।
हाँ,
बिल्कुल, मधुरता है ही, यस।
और ये मधुरता जब आपके मुंह से वो शब्द निकले
मधुरता।
हम्म।
तो उस मधुरता को लपेटे हुए निकलना चाहिए।
हाँ,
करेक्ट करेक्ट।
बरछट या कोरा, एकदम कोरा शब्द नहीं होना चाहिए, वो
नहीं लगना।
सही बात है, सही बात है।
भि-, भिगा हुआ होना चाहिए, जिसमें आप
सामने वाला, वो बोलते हैं ना, गुजराती में बोलते हैं, સામે વાળો ગોળ ગોળ થઈ જાય।
क्या बात है।
<laughs>
मुझे बिल्कुल मिलता जुलता एक गालिब का शेर याद आता है, अगर आपकी इजाज़त हो तो पेश करूं, कि वो कहता है कि ज़बान में इतनी मिठास होनी चाहिए, तो वो एक शेर पढ़ते हैं गालिब कि कितने शीरीं हैं तेरे लब के रकीब, तेरे होंठ कितने मीठे हैं कि तेरा दुश्मन भी कितने शीरीं हैं तेरे लब के रकीब, गालियाँ खा के बेमज़ा न हुआ।
<laughs> जी, इरशाद इरशाद इरशाद। जी। हम्म, हम्म। हम्म।
तुमने गाली दी फिर भी वो नाराज़ नहीं हुआ, क्योंकि तुम्हारे शब्दों में इतनी मिठास थी
<laughs> मिठास थी, मिठास
सही बात,
कि तुमने जो कही वो उसको बुरा नहीं लगा।
थी,
सही बात है।
तो मैं, मैं मुत्तफ़िक हूँ, आपने जो इसके पहले जो कहा बिल्कुल सही बात है।
सही बात है।
तो कल आप आएंगे ऐसी उम्मीद रखें हम क्या वैशाली जी? आप ही
जी जी जी, मैं उनसे बात करती हूँ and definitely there is so much to learn, so much to gain knowledge wise.
हमारे दूसरे RJs आपसे बहुत सीखेंगे।
जी जी, अ, हमारे स्टूडियो में वसंत जी का बहुत बहुत स्वागत है कल के लिए, प्लीज़ आप आइए। एंड मैं ये बोलना चाहूँगी कि मुझे खुद को जब मैं अपने बुज़ुर्ग को देखती हूँ, मैं उनकी एक जर्नी सुनती हूँ, मुझे खुद को लगता है कि there is so much to learn, there is so much to gain. And knowledge एक ऐसी चीज़ है कि हमें कभी नहीं समझना चाहिए कि I know everything, you know.
Correct.
I मैं अभी भी आज भी ये देखती हूँ कि मैं हर एक इंसान से कुछ ना कुछ सीखती हूँ। तो अगर वो एटीट्यूड है तो हम we can grow way longer. So
वही तो कहते हैं ना कि more you know more you realize that you don't know anything.
exactly, exactly.
आ, आप मुझे एक आधी मिनट दे तो मैं एक एक बात
जी जी,
Yes
रखता हूँ।
प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर।
sir, yes sir.
जब मैं नया नया ब्रॉडकास्टिंग में आया था तो आ, मेरी 86 में शादी हुई थी
हाँ हाँ,
हम्म।
और मैं 88 में ब्रॉडकास्टिंग में आया, तो न्यूली मैरिड ही था मैं।
राइट। हाँ।
करेक्ट।
और यहाँ पर जो खड़ा है मेरा बच्चा वो छोटा सा था।
हम्म हम्म, हाँ हाँ,
तो उस टाइम क्या हुआ करता था कि ऑफिस से फिर स्टूडियो में काम करते, ये करने के बाद घर पहुंचते पहुंचते ना आठ साढ़े आठ बज जाते थे रात के।
हम्म हम्म।
हम्म।
तो अक्सर मेरी वाइफ मुझे कहा करती थी कि आप बहुत देर से आते हैं, क्योंकि एडमिन स्टाफ जो होता है ना वो साढ़े पाँच बजे निकल
<laughs> हाँ, निकल जाता है।
निकल जाता।
जाते हैं और बहुत करके छः बजे तक घर पहुंच जाते हैं, और मैं साढ़े आठ बजे तक कभी स्टूडियो में गया तो नौ भी बज जाते थे।
जी।
हाँ हाँ,
जी।
तो पता नहीं मैंने उनको ये कहा कि भी ये नया नया माध्यम है, इसीलिए मुझे
हम्म।
समय लग रहा है।
सीखने में बहुत समय जाता है, एक चीज़ सीखने में भी मेरा बहुत टाइम जाता है, इसीलिए मुझे देर हो जाती है।
जी। जी। हाँ।
तो बोले कि आप आपको कितना साल लगेगा?
हम्म हम्म। <laughs> बहुत अच्छा सवाल है।
<laughs>
ओके।
हाँ, तो मैंने ऐसा ही कहा कि मुझे कम से कम दस साल तो लगेगा, दस साल तो लगेगा।
हम्म हम्म, <laughs> ओके।
तो ठीक है। फिर कभी उन्होंने मुझे शिकायत नहीं की कि आप कितने देर से आते हैं,
हाँ,
सही बात है।
कि कभी निकल जाते हैं। लेकिन उन्होंने शायद याद रख लिया था, तो अट्ठानवे में 1998 में उसने मुझे एक दिन यूं ही पूछ लिया कि आपके Radio में कितने साल हुए?
कि दस साल के बाद बात करेंगे। हाँ, दस साल।
मैंने कहा दस साल तो हो गए। तो ओके बोल आप तो अब सीख गए होंगे ना।
हाँ हाँ।
तो उस टाइम सर वैशाली जी पता नहीं मेरे अंदर से ही एक जवाब निकला जो मैंने सोचा भी नहीं था।
हम्म
मैंने उनको ये कहा कि देखो ऐसा है, कि ये माध्यम को समझने के लिए मुझे दस साल लगे।
हम्म।
काम तो अब शुरू होगा,
क्या बात है, क्या बात है।
काम तो अब शुरू होगा।
सही बात।
काम तो अब शुरू होगा, इसको समझने में इसकी जो कॉम्पिटेंसी है ना, मैं मैं
दस साल।
हम्म।
दावे के साथ कहता हूँ कि मैं आज भी नहीं समझा हूँ।
क्या बात है, क्या बात है।
आज भी इनकी कॉम्पिटेंसी को मैं पहचान नहीं पाया हूँ कि ये क्या क्या सामर्थ्य है इसमें,
हम्म।
करेक्ट।
जबरदस्त सामर्थ्य है। और मैं बताऊँ, 98 से लेकर के 2008, वो 10 साल में मैंने 12 अवार्ड्स लिए
क्या बात है।
वाह,
प्रोडक्शन के, 12 अवार्ड्स, वन डजन। <laughs> क्योंकि बाद में तो पता चला
क्या बात है।
क्या
कि इसमें ये सब बारीकियां हैं।
हाँ।
तो हमारी तरफ से लेट ही सही आपको अभिनंदन उन अवार्ड्स के लिए।
Thank you, thank you.
जी, अभिनंदन and thank you so much Vasant ji आज आने के लिए।
<laughs> जी जी,
हमारा बहुत अ, नसीब है आज कि आप हमारे साथ बैठे हो, इतने नॉलेजेबल इंसान।
यस।
मैं शुक्रगुजार आभारी आपका हूँ क्योंकि आपने मुझे ये मौका दिया।
So thank you so much.
मैं तो यहाँ छः महीने से आया हुआ हूँ और अभी दो दिन के बाद वापस भारत जा ही रहा हूँ।
ओहो। हाँ हाँ।
और एक इत्तेफाक से एक कार्यक्रम में वैशाली जी से और सैम जी से और
मुलाकात हो गई हमारी।
मुलाकात हुई,
मुलाकात हुई
हाँ हाँ।
वरना हम तो बुला लेते आपको, पहले ही बुला
और
जी जी जी।
लेते।
उन्होंने इनवाइट किया। मेरी तो मनीषा ये थी, मैं सुनता था तो मैं मेरे बच्चे को कहता था कि मुझे फन एशिया देखना है क्योंकि यही मेरी जान है,
क्या बात है।
<laughs>
नहीं नहीं, बड़ा
मेरी जान यही यहीं तो अटकी हुई है।
नहीं, ये आपका स्टूडियो है, जब भी आप नेक्स्ट टाइम आए प्लीज़ ज़रूर, बट आप कल अगर आ सकते हैं डेफिनेटली आइए।
<laughs> जी जी, मैं कोशिश करूंगा और बिल्कुल जैसे वो फिल्मी संवाद है ना, वादे अक्सर टूट जाते हैं
Thank you so much. Sure.
हाँ,
लेकिन कोशिशें कामयाब होती है।
जी जी जी।
कामयाब होती।
<laughs>
वो ऐसे ही एक मिलता जुलता मुझे वो याद आता है डायलॉग कि मुझे आपसे एक बार मिलना है।
Thank you so much.
जी।
तो वो लड़की कहती है एक ही बार?
हाँ,
तो लड़का कहता है अनेक बार मिलने के लिए एक बार
एक
एक बार
मिलना ज़रूरी है।
बार मिलना जरूरी है जी।
मिलना बहुत ज़रूरी है, बहुत।
तो
<laughs>
<laughs>
आपकी पसंद का एक गीत बोलिए, हम इसके पहले कि हम वाइंड अप करें मैं आपकी पसंद का एक नगमा लगा दूं।
अरे साहब, क्या हमारे श्रोताओं की जो पसंद है वही मेरी पसंद है।
नहीं, आपके दिल में कोई तो।
श्रोता आपकी पसंद सुनेंगे, आप बताइए।
हाँ, यस।
<laughs>
<laughs> कोई भी सर, एक गाना मुझे सेवेंटीज़ के, अभी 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 कार्यक्रम हुआ था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी का और हम उसी में ही तो मिले थे,
हाँ जी।
जी
तो उनकी प्रेम रोग का आ, कुछ नहीं है भाता जब रोग ये लग जाता, मैं हूँ प्रेम रोगी।
जी। क्या बात है, ये लगा। क्या बात है, बहुत अच्छी बात है सर। और ये वादा रहा कि कल आप आ रहे हैं और हमारे साथ कुछ समय गुजार गुजारेंगे, जिसकी वजह से हमें बहुत अच्छा लगेगा।
जी जी जी,
और।
मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा आपके सभी श्रोताओं से संवाद करना, आप लोगों से मिलना और आपके साथ एक पारिवारिक संबंध जो अब बन गया है तो उनको संजो के रखना।
जी, डेफिनेटली। यस यस। संजोग, यस डेफिनेटली।
जी।